स्टनेद एकैट पाईट वॉन 번째 रेशियो कैसे हैं तो फी रेशियो के बिच में रेशियो डिया हुआ है को पूछा हुआए तो लिख लेते हैं इसको यह आप है तो मारेश को बीचेय पहलका के बीच में तो 5 Rp and 500 पैसे दोणों के बीच में राश्यों बताना है जब भी राश्यू की बात आती है तो हम क्या करते है राश्यों में दोनों के उनिट पहले से बनाओ यह पैसे में दिया है, यह रूपिय में दिया है, तो यह आप अलग-अलग उनिट में कर नहीं सकते हैं, तो पहले यह पांच रूपिस है नहीं उसको पैसे में, तो एक रूपिस अगर होगा, तो उसको हम 100 पैसा बोल सकते हैं, तो यह कितना है, पांच रूपिस, तो पांच रुपीज के जगह पर कितना लिख सकते हैं आप 500 पैसा तो यह 500 पैसा हो गया है और यह 50 पैसा हो गया है तो अब दोनों का रिशियो ले लो तो अब दोनों का रिशियो लोग यह तो उपर 500 नीचे 5 0 तो 10 से 10 कटेगा 50 को कैसे लिखेंगे हम 5 into 10 5 को कैसे लिखेंगे 5 into 1, तो यह 5 5 कटेगा, तो क्या आएगा answer, 10 jam 1, क्या आएगा answer, 10 jam 1, फिर से 5 रूपीज था 50 पैसा था, तो यह जो रूपीज था उसको पैसे में convert करो, तो 1 रूपीज में 100 पैसा होता है, तो 5 रूपीज में 500, तो 500 अब 5 रूपीज, तो 5 रूपीज की तो 5 into 10, नीचे 5 into 1, तो 5 रूपीज कटेगा, तो 10 jam 1, ऐसा ही दूसरा क्रिशन लिखेता है, दूसरे क्रिशन में क्या बोला है आपको, 15 केजी, 2, चला आपको थोड़ा सही से दीखे, रेट पैसे लिखता हो, 15 केजी, 2, 210 ग्राम, तो अब क्या होगा, यह किलो ग्राम में लिखे, ग्राम में दिया है, तो इनका रेकिरों होगा, तो पहले 15 केजी को ग्राम में चन्वर्ट करो, तो ऐसे उपर जैसे किया था, वैसे ही 15 केजी का ग्राम, तो 1,000 से मल्टिप्लाइ कर दो, तो 1,000, तो टोटल कितना हो गया तो यहाँ पर एक एक 0 कटेगा अब 21 21 को 3 से काट होगे तो कितना हो जाएगा 7 कितना हो जाएगा 7 और 1500 को काट होगे तो 5 00 कितना हो जाएगा 5 00 जेरो ओके तो आंसर क्या आ गया उपर उपर बचा 500 और नीचे 7 तो फिर से क्या किया 15 केजी था 15 केजी को हाउजन सा मल्टिप्ला करके इसको ग्राम में कनवर्ट किया क्योंकि ये पीछे ग्राम दिया हुआ था न तो 1500 ग्राम तो 1500 ग्राम और 210 उन दोनों का जब रेशियो ल तो अगें सेंटिमीटर ये मिटर तो इसको पहले किस में कनवर्ट करो मिटर को सेंटिमीटर में कनवर्ट करेंगे तो 9 का क्या हो जाएगा 9 जो मिटर है उसको सेंटिमीटर में कनवर्ट करोगे तो 9 मिटर क्या हो जाएगा 900 क्या हो जाएगा 900 सेंटिमीटर उपर हो जैम 3, क्या आंसर आया, 900 divided by 27, तो 100 जैम 3, यहाँ पर 30 day और 36 hour, तो इसको क्या करोगे, 30 day, तो 30, चलो, चलो, हम 30 days और 36 hour था लिखते हैं, तो पहले, यह hour में दिया है, तो इसको hour में convert करो, तो क्या करेंगे, एक day में 24 hour होते हैं, तो 30 को किस से multiply करेंगे, 24 से, किस से multiply करेंगे, 24 से, तो यह कितना हो गया hour, तो 30 into 24, यह कितना हो गया hour हो गया, और यह कितना हो गया, 36 hour, तो इन दुनों का आप ratio ले लो, तो 30 into 24, और नीचे क्या है, 36, तो 12 से 3, 12 से 2, 3 से 10, तो आंसर क्या है, 20 jam 1, आंसर क्या है, 20 jam 1, अब उसके नीचे वाला देख ले दे, कि in computer lab, there are 3 computer for every 6 student, तो क्या है, 3 computer है किसके लिए, 6 student के लिए, तो how many computer will be needed for 24 students, तो हम ऐसे लिखेंगे, यहाँ पर इस side पर computer, और यहाँ पर students, तो computer कितना है यहाँ पर पहले, 3, तो 3 के लिए, student कितने थे, 6, और वैसे ही, कितने हुए अभी, 24 student रहे, तो कितने computer आपको, अब हम इसको ratio से ले जाते, ratio, अब हम इसको ratio से ले जाते, तो ratio में कैसे ratio लिखेंगे हम, तो देखो यहाँ पहले हमने उल्टा लिखा है, यह 24 computer ने, computer रहे को fine करना है, इसको value देए, 24 value देए, Casey, क्या है देखो ratio ratio में कैसे जाएंगे तो ऐसे ही एक साइट पर computer लिखो और एक साइट पर students लिखो ओके तो ऐसे ratio में तो क्या करेंगे 3 है computer तो उसका equal to student 6 है तो अगर x computer है sorry let me say x computer है तो कितने student है 24 बस अब ratio चलाओ तो 3 by x इस side पर और सामने 6 divided by 24 बस अब simplify कर दो तो x x को इधर ले जाएंगे 24 को इधर ले जाएंगे और 6 को नहीं चलाएंगे तो x is equal to 3 into 24 divided by 6 तो 6 4 जा तो 4 3 जा 12 आंसर क्या जाएगा 12